नमस्कार आप देख रहे हैं भारत न्यूस टीवी, मैं हूँ आपके साथ पुजा और ये शुरुवार्ट करते हैं आज की कुछ खास ख़बरों के साथ चरगवा में सोने चांदी की खरीदारी करने आई एक महिला और दो लड़कों ने पलक जपकते ही दुकान मालिक को जहांसा देकर सोने के गहने चुरा लिये जबलपूर के चरगवा थाने के अंतरगत बिजोरी में स्रिजल सोनी की सोने चांदी की दुकान हैं दुकान पर खरीदारी करने आई एक महिला और दो लड़कियों ने 50,000 से ज्यादा के गहनों पर हाथ साफ कर दिया। चोरी की पूरी घटना दुकान में लगी CCTV में कैमरे में कैद हो गई है। दुकान दार ने बताया कि महिलाओं के दुकान से जाने के बाद जब जाच की तो एक कान के जुमके कम मिले। जिसके बाद CCTV कैमरे की फुटेज देखी, CCTV कैमरे में दिख रहा है कि किस तरह तीनों महिलाएं मिलकर कान के जुमको चुरा रही है। दुकानदार के मालिक स्रिजन सोनी ने चोरी होने के बाद महिला और लड़कियों को तलाश करने की कोशिश की काफी मशक्कत के बाद तीनों आरूपी महिला मिल गई है दुकानदार तीनों को पकड़ कर थाने ले गया चर्गवा थाने में महिलाओं के हिलाफ दोकादड़ी और जोरी का चीज दर्ज करवाया गया मेरी दोकान में तीन दो लड़की और एक लेड़ेस आई हुई थी तो नोंने बोला कि आपकी दोकान में टॉप्स है क्या तो मैं अंदर था पापजी थे दोकान में तो जैसे उनको टॉप्स देखाना स्टार्ट किया पहले चार जोड़ी उनको टॉप्स देखाए गए फिर उन्होंने बोला कि और वेराइटी है क्या तो पापजी ने बोले जी हाँ और वेराइटी है जैसे और वाराइटी देख्काने के लिए सर नीचे कियाum in a sticky top उठा लिया उठाने के बाद जैसे बाद में जब में पापा जी ने समान रखने स्टांट तो इसमें देखा एक जोड़ी Cherry top कम था तो फ़र उनको पते हिं था कि camera लगा है दो दुकान में जैसे कैमरा में वीडियो देखा तो उसमें इनौने एक जोड़ी टॉप्स उठाके रख लिया फिर बाद में इनको देखा तो इनौने फिर एक जोड़ी टॉप्स वापश किया खहा मिले थे आप यह चरग कहां तक पहुंच गए थे जारने टॉप्स लेकर उसके बाद जो चोरी की घटना हुई है वो क्या मामला है सर विजोरी में कल बारा से बारा बजे के बीच में कुछ महिलाएं माहिमा जुलर्स में गई थी उसमें से एक महिला दुकान के अंदर प्रिवेश करके दुकानदार शजल सोनी से बोले कि मुझे जुमता दिखाओ और जब दुकानदार ने जुमका दिखाया है तो उसमें से चार जुमका उन्होंने दिखाया था एक जुमका उसमें नहीं विला दुकानदार को शर्प हुआ और उन्होंने सीची टीवी केमरे पे देखा देखने पे उस महिला को लोगों ने पकड़ लिया था और आज इस म